ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं तुला राशी वालो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 2 अगस्त से 8 अगस्त यानि किन 7 दिनों के आपकी राशी के महाराशी फल्क के बारे में कि ये 7 दिन आपकी राशी वालों के लिए कैसे रहने वाले हैं किनकिन चीजों से इनको फाइदा होगा किनकिन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पापुन जानकरी हम आपको देंगे इसलिए आप लोग इसे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें ज़िए दोस्तों वीडियो का कि शुरू करें सबसे पहले भगवान बजरंग वली के सच्च वक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट से बॉक्स में जै बजरंग वली अवश्य लिगें जिससे भगवान बजरंग वली का शिर्वात आपको से प्राप्त हो सके चरी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपके लिए दो अगस्त से आठ अगस्त याने के निशाथ दिनों का यह महत्पपोन समय दोस्तों इस समय आप भावनात्मक रूप से सशक्त रहेंगे ग्यानवर्दक तथा रोचक कारों में समय व्यातीत होगा परिवार के साथ धर्मिक इस्थल पर भी जाने का प्रोग्राम बनेगा आप अपने व्यक्तितव में शकारात्मक रूप से परिवर्तन भी महसूस करेंगे जमीन जायजाद और निवेस जैसी गतिविदियो में वेस्तता बनी रहेगी उत्तम समाचार की भी प्राप्ती होगी आप प्रतेक कारे में रूची लेकर अपनी छमताओं के नुसार काम को अंजाम देंगे दोस्तो कुल मिलाकर यह समय आपके लिए बहुती उत्तम है दोस्तो इस समय आप अपने आपको मानसिक रूप से मजबूत महसूस करेंगे आपका अपने व्यक्तित्व को निखारने के प्रती विसेश ध्यान रहेगा किसी महत्पपोन व्यक्ति से मिलने के बाद लाबदायक योजनाय भी बनेंगी शसुराल पक्ष से संबंद और भी अधिक मजबूत होंगे दोस्तो यह समय किसी महत्पपोन काम में सफलता मिलने से उत्सा और भी अधिक बढ़ेगा जिससे आप अपनी थकान भी भूल जाएंगे किसी प्रकार की प्रतीस प्रदा के छित्र में सफलता प्राप्त करने की उत्तम संभाव नए हैं जा दोस्तो कहना गलत नहीं होगा यह समय भग्य आपके पक्ष में हैं तो कि लाब के नए मार्ग आपके लिए बनेंगे लंबे समय से चली आ रही कोई चिंता समाप्त होगी जिससे मानसिक सांती रहेगी आर्थिक मामलों में भी थोस और महत्पकून निन्ने भी इस समय सफल होंगे दोस्तो साथ यह समय कोई सपना साकार होने से मानसिक रूप से सुकून रहेगा समय बहुती महत्पकून है इसका भरपूर शेहु करें अगर आप कोई नया मकान या प्रॉपर्टी लेने की सोच रहे हैं तो यह समय निर्ने बहुती उचित रहेगा जिहां दोस्तो साथ यह समय अचानक से कोई मुसीबत में समस्या खड़ी हो सकती है परंतु समझ बूज और सावधानी से आप इससे उभर भी जाएंगे नकारात्मक प्रवर्टी के लोगों के साथ संपर्क में रहना आपके लिए मान हानी का कारण बन सकता है शावधान रहें दोस्तो यह समय सब कुछ ठीक होने के बाबजूद भी मन में कुछ नकारात्मक विचार आ सकते हैं कुछ समय प्रकरती के साथ वे मेडिटेशन में समय व्यतित करना आपको सुकून देगा युवा वर्ग को अपने केरियर से संपंदित कार्य में अधिक ध्यान देनी की आवशक्ता हैं साथ द्धन संपंदित मामलों में भी किसी तरह का भी कोई समजोता आप ना करें दोस्तो यह समय वाहन या घर की मरमत संबंदित कारों में अठ्धादिक वे होने से बजट भी आपका बिगर सकता है अपने दिस्तिदारों के साथ संबंद भेतर बनाकर रखने में आपको मेहनत करने की आविशचता है दोस्तो यह समय केरियर और व्यक्तिगत कारों में अपने एहम को आड़े ना आने दे अन्यथा बनता हुआ काम बिगर जाएगा बहुत ही जल्दबाजी वे उत्तेजना की वज़े से किसी के साथ संबंदों में भी खटास आ सकती है इसलिए आप अपनी वानी में मधुर्ता बनाए रखें दोस्तो साथ साथ इस समय आप अपने विरोधियों की गतिविद्यों को नजर अंदाज ना करें छोटी सी भी बात पर ही किसी से कहा सुनी वैं बोल चाल हो सकती है इसलिए अपने स्वयभाब को सहियमित रखना आवश्चक है बच्चों की परिसानियों के न दोस्तो यह समय विद्यार्ती सोचने समझने में बहुत अधिक समय लगाने से हात में आई कोई उपलब्द भी खो सकते हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात करें लव लैफ के नजरिये से तो यह समय परिवारिक वातावरन खुसन मा रहेगा परिवार के साथ मनुरं परिवार के साथ सुक्स विदा संबंदी चीजों की स्वापिंग में भी समय व्यतित होगा परिवारिक माहौल मधूर रहेगा महमान नवाजी और मोज मस्ती में भी यह समय व्यतित होगा दोस्तो साती साथ यह समय जीवन साती के साथ कुछ तकरार की इस्तिती उत्पन हो स परन्तु सहज तरीके से आपस में बैठकर मामला सुल जाने से संबंद पूर्टे मजबूत हो सकते हैं। परन्तु यह भी निश्चित हैं कि आप अपने बल्बूते पर इस्तितियों को समाल भी लेंगे जिससे आपको बहुती खुसी महसूस होगी। नोकरी पेसा लोगों की अधिकारी वर्ग से मित्रता लाब ब्रद रहेगी। दोस्तो यह समय कारे छित्र में किसी प्रिकार का इस्थान या कारे प्रनाली में परिवर्टन करने की आवशक्ता है। अपने उपर आप हावी होने ना दें। अधिकारी भी आपके काम से प्रसन रहेंगे। वैवसाइक गतिविदिया सुचारों रूप से चलती रहेंगी। आपको अपनी महनत के अनुरूप उचित फल भी प्राप्त होंगे। सरकारी सेवारत व्यक्तियों का भी अपने अधिनिस्त करमचारियों पर दब दबा बना रहेगा। दोस्तों यह समय कारूबारी अपने वैवसाइपर विशेश रूप से ध्यान केंद्रित रखें। उनके लिए इस समय लाबधायक ग्रह की इस्तिती बनी होई है। मनोरंजन तथा सौनर्य प्रशाधन संबंदित वैवसाय विशेश रूप से तरक्की में रहेंगे। नौकरी में आपको कोई महत्पपून पद की प्राप्ति होगी जिससे आपको काफे खुसी का अनबभ होगा। दोस्तो बात करें आपके स्वास्त की तो स्वास्त आपका ठीक रहेगा कफ प्रकरती के लोग बदलते मौसम से अपने आपका बचाव करकर रखें। मौसमी बीमारियां जैसे खासी जुखाम आधी परिशान कर सकती हैं। आरुवेदिक चीजों का अधिक से अधिक शेवन करें। दोस्तो साती सात पेट से सम्बंदित किसी प्रकार की दिक्कत हो सकती हैं। अपने खानपान को सहीं बित रखें। आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा।